Welcome you all in ChemistryDrive With Ravneet. So जैसा कि मैंने आप सबसे कुछ दिन पहले ही मैंने पोस्ट भी डाली थी, उसमें मैंने प्रॉमिस किया था कि बहुत जल्द हम आ रहे हैं आपके लिए लेके वीडियो सीरीज़ ऑन spectroscopy, जिसमें हम organic chemistry point of view से सारी जो हमारे पास spectroscopy है, यूवी, आईआर, एनएमआर और इवन जैसे ईएसआर है या मास स्पेक्ट्रोमेट्री, उसको भी हम कवर करने की, सब टॉपिक्स को जो है कवर करने की कोशिश करेंगे। सो, आज जो इस वीडियो में मैं आपको पहले कराऊंगी सारा बेसिक ऑफ, अ, जो है spectroscopy की। आपको पहले पता होना चाहिए कि ये spectroscopy चीज़ क्या है, हम क्यों करते हैं या कौन-कौन से ऐसे बेसिक कॉन्सेप्ट हैं जो मेरे को पता होने चाहिए। तो आप बने रहिएगा इस पूरी जो है वीडियो सीरीज़ में हमारे साथ, ताकि आपका कोई भी टॉपिक जो है वो स्किप ना हो और आपको स्टेप बाय स्टेप सारी जो चीज़ें आप अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर पाओ। सो, इसमें हम न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, प्रिंसिपल्स एंड ऑल जो भी spectroscopy टेक्निक है कहाँ वो अप्लाई होती हैं डेली लाइफ में, तो वो हम करेंगे। तो ये जो spectroscopy टॉपिक है ये सिर्फ बीएससी या एमएससी ही में ही नहीं, जब, अ, जबकि ये NET GATE point of view से भी जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें न्यूमेरिकल्स आते हैं और I think BSc final year में जो है सिक्स सेमेस्टर में अगर हम बात करें तो बहुत I think, अ, कई बार ऐसा होता है thirty forty percent paper spectroscopy के बेसिस पे आ जाता है। थर्टी फोर्टी भी मैंने कम कह दिया, कई बार सिक्सटी परसेंट पेपर जो होता है वो spectroscopy पे ही आ जाता है, इसके न्यूमेरिकल्स पे आ जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एमएससी फर्स्ट सेमेस्टर में जैसे ही एडमिशन लेते हो आपका शुरू हो जाता है spectroscopy organic chemistry में। सो, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आपको इस टॉपिक पे जो है एक पूरी वीडियो सीरीज़ जो है वो प्रोवाइड की जाए। सो, आप एट द एंड पूरी वीडियो एंड तक देखिए और ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा ये वीडियो और आप, अ, जो है बताइएगा ज़रूर, हम उसको कवर करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो spectroscopy एक ऐसा टॉपिक है जिसका हमारी लाइफ में बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है, फिर चाहे वो हमारी कोई भी इंडस्ट्री हो, फार्मास्यूटिकल से लेके जितनी भी हमारे पास डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ हैं जिनमें सैंपल चेकिंग्स होती हैं, सो ये सारी इंडस्ट्रीज़ में spectroscopy का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है। सो इसलिए spectroscopy को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। हम डेली लाइफ में इतने चीज़ें, इतने ऑब्जेक्ट्स देखते हैं अपने अराउंड, तो हमारे माइंड में एक क्वेश्चन अराइज होता है कि इस चीज़ का स्ट्रक्चर कैसा होगा, इसमें एटम्स का इसमें अरेंजमेंट कैसा होगा। तो इन सारे सवालों के जवाब जो है वो एक ही ब्रांच देती है, that is spectroscopy. तो बहुत सारे प्रोसीजर्स इन्वॉल्व होते हैं जब हम spectroscopy की बात करते हैं। कहने को छोटा सा एक वर्ड है spectroscopy, बट कोई भी चीज़ है उसके लिए अगर आप उस पर spectroscopy टेक्निक अप्लाई करते हो तो जिसमें हमारे पास जैसे आप मेडिसिन्स खाते हो तो मेडिसिन्स भी इसी तरह से एकदम से नहीं बन जाती, उसकी उस पर भी पहले spectroscopy जो है वो अप्लाई की जाती है।
सो प्योरिफिकेशन होती है, एलिमेंट्स की डिटेक्शन होती है, कितना किस दवाई में एस्टिमेशन डाल के एलिमेंट जो भी है वो डलेगा, वो सारी चीज़ें देखी जाती हैं, उनका मॉलिक्यूलर मास डिटरमाइन किया जाता है, फिर पूरी कैलकुलेशंस की जाती है कि क्या ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सही बना है। तो फिर उसके बाद पूरा स्ट्रक्चर एक डिड्यूस किया जाता है, तब जाके एक जो है मेडिसिन वगैरह का जो सैंपल है वो तैयार होता है। तो इसमें जो spectroscopy है उसका बहुत ही बड़ा रोल है। सो spectroscopy एक तरह से जस्ट अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन अगर हम कहें तो it is a study of the absorption and emission of light and other radiation by matter. So it involves the splitting of light, or more precisely the electromagnetic radiation, into its constituent wavelengths, a spectrum, which is done in much the same way as the prism splits light into a rainbow of color. अब इसका क्या मतलब है? जब कभी भी कोई लाइट जो है किसी सरफेस पे पड़ती है तो ऑब्वियसली उसके साथ वो इंटरेक्ट करती है, जैसे जिसको हम कह सकते हैं कि लाइट और मैटर का एक तरह से इंटरेक्शन होता है आपस में। तो जब हम spectroscopy की बात करते हैं तो हम लाइट को भी स्पेसिफाई कर लेते हैं, वो हम आगे डिटेल पढ़ेंगे। सो जो हम लाइट रेडिएशन यूज़ कर रहे हैं that we said is the electromagnetic radiations. तो जब electromagnetic रेडिएशन किसी ऑब्जेक्ट पे फॉल करती हैं, ठीक है, किसी ऑब्जेक्ट पे फॉल करती है, जैसे यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है, तो उसके अंदर तक जाके हर, अब आपको पता है कि हर चीज़ के अंदर, हर मैटर के अंदर क्या है, देयर आर द एटम्स। तो ये जो आपकी रेडिएशंस होती हैं, ये जो electromagnetic radiations हैं, वो एटम्स के साथ जा जाके इंटरेक्ट करती हैं, ठीक है। जिसी तरह जैसे उसने बोला अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन, जिस तरह से एक प्रिज्म पे जब लाइट पड़ती है तो प्रिज्म क्या करता है, उस लाइट को स्प्लिट करता है। तो इसी तरह प्रिज्म पे लाइट पड़ी, इसी तरह जब लाइट एक ऑब्जेक्ट पे पड़ती है तो ऑब्वियसली वो ऑब्जेक्ट भी क्या करता है, जब लाइट के साथ इंटरेक्ट करता है तो वहाँ पे एक हलचल होती है, वहाँ पे एक जो है लाइट की ट्रांसमिशन होती है, कई बार लाइट की जो है एब्जॉर्प्शन भी हो जाती है। तो वो चीज़ भी हम आगे जब टाइप्स ऑफ हम spectroscopy पढ़ेंगे तो वहाँ पे और भी क्लियर हो जाएगी। तो याद रखिएगा फॉर द टाइम कि spectroscopy किसके साथ डील करती है, it is simply the interaction. Interaction किसकी है, एक मैटर की एक electromagnetic रेडिएशन के साथ। और मैटर की भी अगर हम बात करें तो it is an interaction of the atoms. तो इसी तरह हम क्या करते हैं, जैसे मैंने सपोज कर लो बोल दिया ईथेन, ठीक है। अब इथेन का, इथेन का स्ट्रक्चर कैसा होता है ये चीज़ देखने के लिए हम क्या करेंगे, इसका एक सैंपल ले लेंगे इथेन का उस पर हम Electromagnetic रेडिएशन जो है वो फॉल करवाएंगे। तो वहाँ से हमारे पास कुछ कैलकुलेशंस आएंगी, कुछ हमारे पास जो है रीडिंग्स आएंगी। उन रीडिंग्स के बेसिस पे हम क्या करते हैं, हम पूरा अपना दिमाग लगाएंगे, हाँ भाई इसमें ये एटम है, कार्बन है, इसमें तो हाइड्रोजन की भी पीक आई है, तो इसमें इतने हाइड्रोजन्स हैं, ठीक है, और ये हाइड्रोजन्स का अरेंजमेंट कैसा है वो भी हम देखेंगे कि वो सिस है ट्रांस है, ये सारी इंफॉर्मेशन हमें spectroscopy ने दे देनी है। तो फिर बाद में हम क्या करते हैं, इस तरह से पूरा जो हमारे पास डाटा आता है, जो स्पेक्ट्रा आता है, उसके बेसिस पे हम स्ट्रक्चर जो है वो डिड्यूस कर लेते हैं। So then comes to the next is, ये जो टेक्निक है, ये जो स्ट्रक्चर एल्यूसिडेशन है, इसमें जो है इसके advantages क्या हैं, ठीक है, हम इसी को क्यों ऑप्ट करते हैं, जैसे फार्मास्यूटिकल लेवल्स पे या इंडस्ट्रियल लेवल पे, why we choose spectroscopy for the sample analysis. सबसे पहली चीज़, एक तो वेस्टेज नहीं हमारी होती इतनी, बहुत ही स्मॉल अमाउंट ऑफ सैंपल हमें चाहिए होता है। We require a very small amount, near about 2 to 5 milligram of the organic compound, कि सिर्फ हमें जो एनालिसिस करना है, जो हमें स्पेक्ट्रा चाहिए, उसके लिए थोड़ा सा ही हमें सैंपल चाहिए होता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है कि ये जो मेथड है, क्योंकि अब जैसे इतनी दवाइयाँ बनती हैं, है ना, दिन में, तो आ, कितनी मतलब सारी इंडस्ट्रीज़ को अगर आप देख लोगे तो आ, कितना मतलब थोड़े थोड़े टाइम बाद एक बंदे वहाँ पे लगे हुए हैं जो सिर्फ यही काम कर रहे हैं, ठीक है। तो वो इसलिए क्या होता है, आपके पास काफ़ी इन्फॉर्मेशन ऑब्टेन हो जाती है in the form of like chart और ग्राफ। सो आपके पास एक परमानेंट रिकॉर्ड रहता है सैंपल का। सो ये बहुत ही एक यूज़फुल चीज़ है कि थोड़े से टाइम में, specially from the like industrial point of view and from research point of view, you can like analyse the various samples in just a small fraction of time. So then coming to next is, जो इसकी एडवांटेज है वो ये है कि जो स्पेक्ट्रोस्कोपिक स्टडीज़ हैं एक्सेप्ट this mass spectrometry, सो उसमें जो कंपाउंड होता है ज़्यादातर वो अनअफेक्टेड रहता है। जैसे मैंने बोला कि इसमें हमारी वेस्टेज बहुत कम होती है, एक तो सैंपल कम लेते हैं, दूसरा कई बार सैंपल जो है मोस्टली स्पेक्ट्रोमेट्री को छोड़ के, मास स्पेक्ट्रोमेट्री को छोड़ के अनअफेक्टेड रहता है, तो आप उसको रिकवर कर सकते हो वहाँ से। Then the fourth one is that most of these methods are extremely sensitive to small change in spatial orientation of the various atoms that are present in the molecule. So we generally use these samples to even determine the stereochemistry. आप किसी भी Organic compound की स्टीरियोकेमिस्ट्री का भी पता कर सकते हो, जैसे मैंने बोला था सिस ट्रांस है, कैसा अरेंजमेंट है एटम्स का, तो वो सारी चीज़ें जो हैं कि वो चेयर फॉर्म में है, वो किस लाइक बोर्ड फॉर्म में है, वहाँ पे एक्सियल है, इक्वेटोरियल है हमारे पास हाइड्रोजन, सारी जो स्टीरियो केमिस्ट्री है आपको यहाँ से इस ब्रांच ऑफ साइंस से मिल जाएगी इंफॉर्मेशन पूरी। देन ये जो मेथड है बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, हमें केमिकल रिएक्शन के रेट के बारे में बताते हैं कि केमिकल रिएक्शन की आगे प्रोसीड हुई है कि नहीं, क्या रिएक्टेंट से जो हम चाहते थे वो प्रोडक्ट बन चुका है कि नहीं, वो कैसे पता करोगे। ऑब्वियसली जो आपका रिएक्टेंट होगा आप उसका सैंपल एनालिसिस कर लो और जो फाइनल प्रोडक्ट होगा उसका सैंपल एनालिसिस कर लो। ऑब्वियसली अगर उसमें चेंजेस हैं, जो उसमें वही आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है जैसा आप प्रोडक्ट चाहते थे, तो definitely that means your reaction is proceeding toward the forward direction. तो आपको रेट के बारे में भी पता चल जाता है, ठीक है। Then coming to next is, जो चीज़ हमारे लिए इसमें इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए कि हम किस नेचर के साथ लाइट की रेडिएशन की किस नेचर के साथ इस पूरे में डील करेंगे। तो क्लार्क मैक्सवेल की दी हुई थी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी ने हमें बताया था कि हर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है, जैसा कि आप फिजिक्स में भी पढ़ते हो, Physical Chemistry में भी पढ़ते हो ये चीज़ कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ electric and magnetic field associated होते हैं, जैसा इस डायग्राम में भी आपको दिखाया गया है, and they both are perpendicular to each other. जो इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड होती है वो क्या है कि वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है to the like direction of propagation, and then it travels in the form of wave. तो लाइट जो होती है वो हमेशा एक वेव की फॉर्म में ट्रैवल करती है, जैसा आपको यहाँ पे दिख भी रहा है, लहरें जैसे बहती हैं उसी तरह हमारी लाइट जो है वो ट्रैवल करती है। Then light travels with the velocity of light that is three into ten the raise to power eight metre per second से जो है वो लाइट ट्रैवल करती है। तो आपको जो चीज़ याद रखनी है कि हमें जो डील करना है स्पेक्ट्रोमेट्री में, that we have to deal only with the wave nature of the light. हमें पार्टिकल नेचर पर कुछ नहीं फोकस करना, हमें वेव नेचर का पता होना चाहिए। वेव के साथ जो जो एक छोटी छोटी टर्म्स एसोसिएट हैं आपको उनकी नॉलेज होनी चाहिए, राइट। तो छोटी छोटी वो कुछ टर्म्स जो हैं वो कौन सी हैं। सबसे पहली आती है वेवलेंथ। तो वेवलेंथ जो है दैट इज़ द डिस्टेंस. जैसा आप देख रहे हो ये एक वेव ट्रैवल कर रही है, this is the direction of like travelling, ठीक है। तो वेवलेंथ क्या होती है, दो कंसेक्टिव जो क्रेस्ट है और ट्रफ है, आपको पता होना चाहिए कि जैसे ये वेव होती है, ठीक, पर जो है क्रेस्ट है और ये लोअर वन जो होती है वो ट्रफ होती है। अब उसने कहा है कि जो डिस्टेंस है बिटवीन टू कंसेक्यूटिव क्रेस्ट और ट्रफ, उसको हम बोलते हैं वेवलेंथ, जो आप लैम्डा से डिनोट करते हो। तो आपको यहाँ मैंने शो किया हुआ इस डायग्राम में, आप देख सकते हो फिगर में कि ये एक देखो क्रेस्ट है, ये ऊपर वाली, और ये भी एक क्रेस्ट है।
इनके बीच का जो डिस्टेंस है that is wavelength. तो वेवलेंथ के यूनिट्स आपको पता होने चाहिए, एंगस्ट्रॉम होते हैं, we have the micron, we have the milli micron, we have the nanometre. तो डिपेंड करता है आप कौन सी spectroscopy करते हो, तो उसमें कईयों में हम, अ, मिली माइक्रोन भी यूज़ करते हैं, ठीक है, वो यूनिट्स मैं लास्ट में बताऊंगी आपको, ठीक है। Then ये कन्वर्जन, अ, पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा आप याद रखिएगा कि जैसे वन एंगस्ट्रॉम कितने मीटर के इक्वल होता है, टेन दी रेज पावर माइनस टेन है। आप चाहे इसको, अ, क्लिक करके रख लो, नोट करके रख लो यहाँ से। वन माइक्रो जो है आपके पास that is equal to ten raise power minus six metre micron, then, uh, micron metre के इक्वल होता है ten raise power minus six, then milli micron जो होता है वो ten raise power minus nine metre, one nanometre that is equal to ten angstrom. Then frequency, frequency का मतलब होता है कि जैसे कोई भी तुमने पॉइंट चूज कर लिया, ठीक है, उस पॉइंट से, ठीक है, कितने नंबर ऑफ वेव्स पास की गई हैं वन सेकेंड में, ठीक है, number of waves passing through the point, कोई भी पॉइंट यहाँ रख लो, उस पॉइंट से कितनी नंबर ऑफ वेव्स पास करके गई हैं, तो उसको बोलते हैं हम फ्रीक्वेंसी। म्यू से आप डिनोट करोगे, ठीक है, और इसका जो एक्सप्रेस, एक्सप्रेस करते हो that we express in the form of cycles per second या हर्ट्ज की फॉर्म में, और simply you can write down second inverse for this. Then velocity आपको पता ही है, वेलोसिटी जैसे speed is equal to distance over time करते थे, तो इसी तरह यहाँ पे है कि जो लीनियर डिस्टेंस ट्रैवल करती है, कितना, अ, वो ट्रैवल कर रही है in one second, that is its velocity, and units are simply metre per second and centimetre per second, and it is denoted by letter C. So बच्चे, काफ़ी बच्चे ना म्यू और सी में कंफ्यूज होते रहते हैं, वो दोनों सेम ही समझते रहते हैं, तो आपने गलत नहीं करना, ये फ्रिक्वेंसी है, ये वेलोसिटी है, क्योंकि आगे जब हम फॉर्मूलेज लिखेंगे, जब हम कोई न्यूमेरिकल करेंगे, you should know कि what is frequency, what is velocity, तो इसको नोट कर ली, कर लीजिए। और फॉर्मूला जो हम, हम मोस्टली यूज़ करते हैं, so you all know that C is equal to mu lambda, वहाँ से ऑब्वियसली जो चीज़ आपको निकालने को कही जाए वेव लेंथ, फ्रीक्वेंसी, तो आप उसके अकॉर्डिंग उसको आप मोल्ड कर लीजिए, आप उसको क्रॉस कर दो। जैसे ये लैम्डा हो गया तो लैम्डा किसके आ गया, C by mu, similarly mu is equal to C by lambda. So better है एक ही फॉर्मूला लर्न करो, वहीं से आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई वगैरह वो कर लिया करो। Then coming to the wave number. So wave number का मतलब है, जैसे यहाँ पे ये कंफ्यूज मत होना, this is the number of waves passing through the given point, और ये वेव नंबर, सो नंबर का मतलब एक तुमने डिस्टेंस फिक्स कर लिया, that is one centimetre length, ठीक है, तो वन सेंटीमीटर लेंथ आपने फिक्स कर ली, तो कितने number of waves one centimetre length में प्रेजेंट है, ठीक है, एक सेंटीमीटर जो तुम्हारी लेंथ है वहां पे कितनी वेव्स हैं, that is the wave number, and it is denoted by mu के ऊपर आपने बार लगा देना है, और it is simply the reciprocal of the wavelength, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। सो इसका जो यूनिट होगा वेवलेंथ का, जैसे सेंटीमीटर है तो इसका क्या होगा, सेंटीमीटर इनवर्स, अगर इसका मीटर है तो मीटर इनवर्स, ठीक है, सो अकॉर्डिंगली जो है आपके पास यूनिट्स होंगे। तो ये बेसिक बस छोटी सी टर्म्स हैं, बाकी तो जैसे जैसे हम spectroscopy कवर करेंगे उसमें जो जो टर्म्स आती जाएंगी हम आपको कराते जाएंगे। Then coming to next is electromagnetic spectrum. अब इसकी मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल आपको नहीं बताऊंगी, मैं यहाँ पे लिंक शेयर कर दूंगी। मैंने जो Physical Chemistry का spectroscopy करा रखी है उसका बिल्कुल फर्स्ट जो वीडियो लेक्चर होगा उसमें सारी इसकी डिटेल कराई है। इवन उसमें मैंने बहुत ज़्यादा टर्म्स कराई हैं इसके रिलेटेड। तो जैसे मैंने यहाँ पे तो आपको थोड़ी सी ये पा-, चार टर्म्स ही कराई हैं, तो आप वो वीडियो लेक्चर देख सकते हो, मैं प्लेलिस्ट यहाँ शेयर कर दूँगी, तो वहाँ आपको electromagnetic spectrum की डिटेल मिल जाएगी पूरी, तो आप उसको वॉच करिएगा। वो जब मैं इनिशियल स्टेजेस पे हम थे, जब हमने वीडियोस बनानी शुरू करी थी, तो सबसे पहली वो वीडियो थी, तो जो भी मेरे पास तब सोर्सेज अवेलेबल थे तो मैंने वहीं से उन्हीं को यूज़ करके आपको जो है, मेरे पास जैसे राइटिंग पैड नहीं होता था तो I just try to like provide you video with whatever sources are in my hand. So अब धीरे धीरे करके हमारे पास जैसे अब पेन टैब है तो हम वो यूज़ करते हैं। So hope so in the coming years also कि हमारे पास और भी सोर्सेज अवेलेबल हों, हम आपको और अच्छी जो है वीडियोस आपको प्रोवाइड करें। तो आप electromagnetic spectrum की बेटर है, वहाँ से आप वीडियो देख लीजिएगा। सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, यहाँ पे छोटा सा बस मैं इसको थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देती हूँ कि electromagnetic spectrum में क्या होता है कि जैसे हमारे पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है उसको हम अरेंज करते हैं in the form of the, in the, uh, like increasing wavelength and decreasing frequency में। तो हमने उसको डिफरेंट डिफरेंट रेज में डिवाइड कर दिया है, gamma, x-ray, UV, IR, radio. So, uh, and even I think oh या एक्सरे है यहाँ पे। So gamma, X, UV, IR and radio wave. So these are arrange in order of increasing wavelength and decreasing frequency. So अब हमारी जो spectroscopy टेक्निक्स हैं उसमें क्या है कि हम किसी टेक्निक में कोई रेडिएशन यूज़ करते हैं किसी रीजन की, ठीक है, किसी में कोई रीजन की हम यूज़ करते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको पता होना चाहिए कि कितने रीजन्स हैं, उनकी क्या वेवलेंथ है। तो मैं जो spectroscopy टेक्निक कर रही हूँ उसमें मेरे को कौन से रेडिएशन, कितनी वेवलेंथ की लाइट जो है वो उस पर फॉल करवानी है, आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। तो जैसे फॉर एग्जांपल जैसे हम पढ़ने वाले हैं, जैसे यूवी हो गया, आईआर हो गया एंड एनएमआर हो गया, तो आपको पता होना चाहिए कि जो यूवी है, सो यूवी में हमारे पास दो रीजन आ जाते हैं, that is far UV and the other one is near UV region. Depend करता है आप क्या यूज़ कर रहे हो, आपको फार आईआर यूज़ करना है या फार यूवी मतलब फार अल्ट्रावायलेट रेज यूज़ करनी है for the, uh, this, uh, UV spectroscopy, ultra visible जो हमारे पास spectroscopy है। तो फार का रीजन जो होता है that is from 100 to 200 नैनोमीटर का। जबकि जो नियर जो आपके पास होता है that is from 200 to 400। यहीं पे अगर लर्न कर लोगे बेटर है, क्योंकि आगे भी हर प्रिंसिपल में आपको ये लिखना ही होता है कि, कि कौन से रीजन की लाइट फॉल करवा रहे हो। तो लर्न कर लो कि यूवी में फार यूवी होता है और एक नियर होता है। और ऐसे ही आईआर में अगर आप देखोगे तो हमारे पास तीन होते हैं रीजन। एक होता है हमारे पास नियर, एक होता है हमारे पास आईआर, एक होता है हमारे पास फार आईआर। तो जो नियर वाला होता है that is from one two five zero zero to four thousand centimetre inverse. ठीक है, मैं ऐसा करती हूँ, इसका आपको ना एक टेबल की फॉर्म में बना देती हूँ ताकि आप नोट कर लो। सो आप नोट कर लो इस चीज़ को, यूवी इस तरह कर लो, आईआर एंड एनएमआर, क्योंकि ये काम तो आना ही है तो इसलिए इसको नोट कर ही लो। तो यहाँ लिख लो फार यूवी रीजन और यहाँ लिख लो नियर यूवी रीजन। राइटिंग समझ लेना बस, ठीक है। Hundred to two hundred nanometre, ये है two hundred nanometre to four hundred, four hundred nanometre, ठीक है। Then I R में मैं मैंने आपको लिखवाया that is near, तो नियर की रेंज लिख लो ट्वेल्व फाइव ज़ीरो ज़ीरो से फोर थाउजेंड सेंटीमीटर इनवर्स। तो यही अगर आपको माइक्रोमीटर में लिखनी है तो ज़ीरो पॉइंट एट से लिख लो two point five. Then coming to next is I R. I R को कई बार ना ऑर्डिनरी I R भी बोल देते हैं, तो ये भी वर्ड याद रख लेना, ऑर्डिनरी I R भी इसी रीजन को बोलते हैं। सो, ऊपर फोर थाउजेंड पे ख़त्म हुई है तो ये फोर थाउजेंड से six six seven centimetre inverse और माइक्रो में two point five to one point five. Then coming to next is the far I R. So far I R is, ये किस पे ख़त्म हुई है six sixty seven, so six sixty seven से फिफ्टी सेंटीमीटर इनवर्स और इसमें रहेगा फिफ्टीन से fifteen to two hundred micrometre, ठीक है। I think uh, यही होगा। तो उसके बाद आ गया N M R. N M R का मतलब रेडियो फ्रिक्वेंसी में ही देते हैं हम इसको। रेंज आप नोट कर लो थ्री मेगा हर्ट्ज से लेके जो है थर्टी थाउजेंड मेगा हर्ट्ज की जो रेडियो फ्रिक्वेंसी है वो इसमें एन एम आर में दी जाती है। तो इसका स्क्रीनशॉट मार लो या इसको नोट कर लो तो ये आपके काम आएगी। तो ये चीज़ हो गया। फिर आगे चलते हैं, यही बस आपको पता होना चाहिए, बाकी तो हम कराते जाएंगे आपको। फिर आता है हमारे पास कि अगर ब्रॉडली देखा जाए तो spectroscopy जो है वो कितने टाइप्स की होती है।
तो ब्रॉडली अगर आप देखोगे तो हमारे पास जो है दो ही तरह के स्पेक्ट्रा होता है, एक होता है एमिशन, एक कंटिन्यूस भी होता है, वो मैंने फिजिकल में करा रखा, तो अब मैंने जैसे बोला जिसको एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए वो वो वाली वीडियो देख सकता है। सो, मैं यहाँ पे organic chemistry point of view से ही बस टॉपिक्स को कवर करूँगी। So emission and absorption spectra होता है। अब अमिशन स्पेक्ट्रा कब मिलता है? जब कोई इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या करता है, जंप करता है। अब देखो अमिट करनी है, अब जैसे कोई स्टूडेंट है उसको आप सपोज कर लो फिफ्थ क्लास का स्टूडेंट है, उसको आप टेंथ क्लास में बिठाओ, ठीक है, उसको कहो कि तुमने टेंथ में बैठना है, तो वो बैठा रहेगा बैठा रहेगा, एक ऐसा पॉइंट उसका आएगा वो अपनी वापस क्लास में जाने की कोशिश करेगा, वो कहेगा ना मेरे से तो टेंथ का मेरे पल्ले ही नहीं पड़ रहा जो टीचर पढ़ा रही है, मैं तो बड़ा सैचुरेट सा हो रहा हूँ, so I want back to my class, मैं अपनी लोअर जो हमारी मेरी क्लास है उसी में जाना चाहूँगा। तो वो पूरा फ्रस्ट्रेट हो चुका होता है, उसकी एनर्जी जो है वो एमिट होती है। इस तरह आप उस चीज़ को याद कर सकते हो। तो याद रखिएगा जब कभी भी ये स्पेक्ट्रा तब आता है जब हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जब लाइट फॉल करती है, ठीक है, फॉल करती है, तो अगर इलेक्ट्रॉन किसी हायर ऑर्बिटल में हो, हायर ऑर्बिटल से वो अपने कहाँ पे आए, लोअर ऑर्बिटल में, ठीक है, लोअर ऑर्बिटल में जब कभी भी आता है तो वो क्या करता है, लाइट रेडिएशन को, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को एमिट करता है, ठीक है। सो एमिशन करने पे देगा ऑन द डार्क बैकग्राउंड, यहाँ देख सकते हो डार्क बैकग्राउंड है आपके पास, ब्राइट यहाँ पे लाइंस हैं। सिमिलरली, अ, आपके पास जो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा दिखता है, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा तब होता है जब कोई, अ, ग्राउंड स्टेट में है, ठीक है, आपका पहले से ही इलेक्ट्रॉन जो है वो किसी ग्राउंड स्टेट में है और वो एक्साइटेड स्टेट में जंप करे, ठीक है, एक्साइटेड स्टेट में जब जंप करता है तो वो एब्जॉर्ब करके जाएगा ऑब्वियसली एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को। So quanta of energy is absorbed, so and corresponding to that absorption it will give you the spectra that is absorption spectra in which you have the, यानी कि उसका उल्ट कर देना आपने, आपके पास डार्क लाइंस आएंगी on the bright background. I think ये डिफरेंस ईजी है लर्न करना, बिल्कुल उसका उल्ट आपने यहाँ पे लिख देना है। अब डिपेंड करता है आपके पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, आपके पास मीडियम कैसा है, सब चीज़ें सो देख के आपके पास उस हिसाब से आपका स्पेक्ट्रा आता है, उस हिसाब से आपके पास सेंटीमीटर या माइक्रोमीटर उन सब में आपके पास आपको इस तरह से कुछ कुछ स्पेक्ट्रास जो हैं वो नज़र आएंगे। सो स्पेक्ट्रल स्टडी करनी तो मैं आपको सिखा दूंगी इन इस वीडियो सीरीज़ में। देन जो हमारे पास you we, I R, ये सारी इसके अंडर आएंगी, ये आपने याद रखना है। I R, then your E S R हो गया, एन एम आर हो गया, माइक्रोवेव इवन, ये सारी जो हमारी spectroscopy है they comes under the absorption spectra. Okay, then last जो हमारे पास एक बेसिक बचा है जो आपको पता होना चाहिए, थोड़ा सा आइडिया मैंने दिया था यूनिट्स के बारे में, तो यूनिट्स का आपको आइडिया होना चाहिए कि जो हमारे पास I R होता है उसमें जो यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट्स हैं वो होते हैं आपके पास माइक्रोन्स। माइक्रोन्स बता दिया था मैंने कितने सेंटीमीटर्स वगैरह के इक्वल होते हैं, या माइक्रोमीटर्स, माइक्रोमीटर्स। और जो वेव नंबर है, ठीक है, वो भी आ सकता है यहाँ पे, wave numbers. Clear. So I R में ये यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट आपने ध्यान में रखने हैं। एन एम आर में आपके पास होगा that is cycles per second में हम बात करेंगे सारी, ठीक है, या हर्ट्ज में इसकी बात करेंगे। फिर रह गया आपका यूवी। यूवी में आप लोग यूज़ करोगे नैनोमीटर या micro, millimetre, sorry milli micron, milli micron use करोगे, नैनोमीटर यूज़ करोगे, ऑब्वियसली उसको कन्वर्ट तो आप कर ही लोगे। तो ये हमारे यूनिट्स ऑफ spectroscopy रहेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे सबसे पहले यूवी एंड विजिबल spectroscopy. तो बने रहिएगा only on ChemistryDrive With Ravneet. Please keep liking, keep sharing and comment में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती हैं और आप क्या चेंज चाहते हो, क्या टॉपिक्स जिन पे आप चाहते हो कि आपको वीडियोस जो हैं वो दी जाएं। एंड uh, इसी के साथ एक आप सबके लिए जो इन्फॉर्मेशन है वो यही है, मैंने अनाउंसमेंट अपने ब्लॉग पर भी की है, तो उस ब्लॉग को भी आप फॉलो करिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है। सो, वहाँ पे आप लोगों को मैंने डाला था पोस्ट कि इफ़ हमारे जो न्यू बैचेस शुरू हो रहे हैं, जो मैथमेटिक्स के बहुत ही रिनॉन्ड प्रोफेसर्स हैं हमारे पास, जो मैथमेटिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, so even I I am also involve, I will also provide the online जो है हम आपको कोचिंग प्रोवाइड करते हैं। सो प्री बुकिंग्स ऑलरेडी हो चुकी हैं, बहुत ही लिमिटेड सीट्स हमारे पास हैं। Globally we provide the online coaching. So interested one can also send us a email on the provider जो आपको मेल दी जाती है डिस्क्रिप्शन में। और if for any kind of queries so you can text us you in the messenger of this blog, जो हमारा केमिस्ट्री ड्राइव से ब्लॉग है। So I hope you all are enjoying uh, learning chemistry through our channel. Keep watching, keep sharing ChemistryDrive With Ravneet.